नमस्कार साथियो, मैं सुमेर चोधरी, एक बार फिर से आप सभी का वेलकम करता हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल कमल करणवारिया पर साथियो, राजस्थान लाइब्रेजिन की वेकेंसी आ चुकी है और अब सभी काम छोड़ करके इस वेकेंसी में जुट जाना चाहिए अभी नहीं तो कभी नहीं, मुके बार बार नहीं मिला करते हैं, ध्यान रखिए इस येज़ का, वेकेंसी काफी सालों से आई है, अगर सलेक्शन ले लोगे, तो अपने सपनों को भी साकार कर पाओगे नहीं, यहीं बचीड खाते हुई मिलेंगे अपन, ऐसे मौके जिन्दगी बार बार नहीं देती है, अउसर रोज नहीं मिला करते हैं, यह टाइम है और बहुत जल्दी एक्जाम भी हो जाएगा आज करेंगे, कल से करेंगे, परसो से करेंगे, इसी में आपका टाइम निकल जाएगा उसके बाद आपको कोई पूछने वाला नहीं है, यहीं बचीड खाते हुए फिरोगे फिर ढूंडते फिरोगे कि कोई मुझे काम मिल जाए, कमपनियों में बचीड खाएंगे और गोर्वेंट जो अब ऐसी नोकरी होती है जहां अपनी समाज में बहुत बड़ी इज़त बन जाती है अपनी वेल्यू शिरफ इस नोकरी की वज़े से है अधरवाईज अपन कितने ही पैसे कमाले समाज हमें उस नजर से नहीं देखता जिस नजर के हम हकदार है बले ही हम प्राइवेट संस्तानों में या बाहर कितने भी पैसे कमालें लेकिन समाज की जो सोच है क्योंकि अपना समाज कुछ इसी परकार का बना हुआ है तो समाज की सोच अपने लिए अगर हम कोई प्राइवेट कारिय कर रहे हैं तो अच्छी कभी नहीं हो सकती आप एक अच्छी नोकरी पकड़ लीजिए और लाइबलेरियन तो ऐसी जोब है कि आपकी जिंदगी समार देगी बहुत गजब की नोकरी है बहुत इज़त की नोकरी है बहुत ही आराम बहुत ही आराम की नोकरी है इमान दारी से अगर किसी के मन में कुछ बड़ा करने की भी हो तो इस जोब को पकड़ कर वो किसी भी मुकाम तक जा सकता है ये मैंने अब तक अनुभव किया है मैं सबसे पहले तो आप सभी का जिनों ने इतना प्यार दिया है और कमल जी सरकार साथ ही साथ पुस्तकालाई संग राजस्थान से जुड़े हुए उन सभी सदश्यों का मैं धन्यवाद करता हूँ कि उन्होंने इन गरीब बच्चों के लिए जो बिचरे इन कोचिंगों की महंगी फीस भरने में एसक्षम है उनके लिए सोचा उन्होंने ठाना कि क्यों ना यूट्यूब पे कम से कम उन बच्चों के लिए तो कोर्स करवाया जाए जो महंगी फीस भरने में सक्षम नहीं है जो बच्चे महंगी फीस भरने में सक्षम है जो कहीं भी किसी भी कोचिंग में जा सकते हैं कितने भी फीच जमा करवा सकते हैं उनको तो इससे कोई फ्रक पड़ने वाला नहीं है अब मैं तो आपसे यही कहूंगा देखो ज्यादा ज्यान देना भी अच्छा नहीं रहता क्योंकि लोग ज्यान के भरे पड़े हैं उनको लगता है वो ले यार मैं तो खुद ज्यानी मैं मानता हूँ आपकी बात बुरा लगता है आपको लेकिन सच में जिस दिन सफल हो जाओगे न उस दिन यह चीजें आपको अनुभव होंगी तो मैं ज्यादा बात नहीं करूंगा और यूट्यूब पर आपका बातों में ज्यादा टाइम भी खराब नहीं करूंगा मेरा टार्गेट भी यही देता है कि मैं आऊं और कम से कम समय में आपको ज्यादा से ज्यादा चीजें बता कर चला जाओंगा इतना ही मेरा टार्गेट होता है और मैं आपसे कमिट्मेंट कर चुका हूँ कि मैं एक बार यूट्यूब पर कम्प्लीट कॉर्स फ्री में करू यह मेरा कमिटमेंट था और पिछले एक महिनी से मैं इस पर काम कर रहा हूँ तो शुरू करते हैं हम आज की क्लास को देखिएगा आज अपना टोपिक है मेलविन डेवी क्योंकि डीडीसी हम पढ़ने वाले हैं अपने डीडीसी शुरू ही होने वाली है तो डीडीसी को पढ़ने से पहले हमें उस व्यक्ति को पढ़ना होगा जिन्होंने डीडीसी का निर्मान किया है अतार्थ मेलविल डेवी को हमें पढ़ना होगा मेलविल डेवी ने अपने जीवन में क्या-क्या कारिये किया है उन सब चीजों को हम बहुत ही आसान सब्दों में पढ़ते हुए आगे बढ़ेंगे देखिएगा और मेरा टार्गेट ये रहता है कि मैं फालतू की थियोरी ना लेके आऊँ जहां से क्यूसन बनते हैं एक्जाम में मैं सिरफ उसी पार्ट को टच करते इधर उदर की ज्यादा बाते ना करूँ जहां से क्यूसन बनने की संभाव नहीं आई भी नहीं है उस पार्ट में उस पार्ट को मैं यहा लाओ और आपका टाइम व्यर्थ करूँ तो मुझसे बड़ा कोई बेवकूप भी नहीं होगा और आपसे बड़ा मुर्ख नहीं होगा कि फाल्तू चीज़े आप जो सलेबस में नहीं है उन चीज़ों को आप पढ़े जा रहे हो देखा है मैंने क्यों टाइम खराब कर रहे हो भई RPSC सलेबस से बाहर नहीं जाती और जाती है तो 2-4% चली जाएगी अरे भई अगर आप सलेबस से पढ़ रहे हो और उसमें से 90% भी आ गया तो कौन रोकने वाला है आपको 90% ही करे आना आप तो सलेक्शन कौन रोकने वाला है और आप सब जानते हैं RPSC विवादों से बचना चाती है हमेसा सलेबस से भार जाती नहीं है क्यों अपना टाइम खराब कर रहे हो मेनेजमेंट पढ़ने में क्यों अपना टाइम खराब कर रहे हो मैंने देखा है ऐसे ऐसे बच्चे देखे हैं जो लोग reference service पढ़ रहे है reference source पढ़ रहे है गदो की रेस में दोड़ रहे हो गया अपर यहां रेस गोडो की होगी यह बेवकूपियां मैं कर चुका हूँ पहले कोई फाइदा नहीं हो उसका मुझे लगता था कि मैं लोगों से बहुत ज़्यादा पढ़ रहा हूं लेकिन वो चीज एग्जाम में जब पूछी ही नहीं जाती बहले हम कितना पढ़ रहे है क्या मतलब है तो मैं बार-बार यह कहता हूं कि सीमित पढ़िये लेकिन उसी को बार-बार पढ़िये syllabus के इसाब से पढ़िये syllabus का एक-एक point अपने हाथ से note-down करिये रजिस्ट्र के पहले पेज पे और to the point पढ़िये जितना syllabus में दे रखाया उस topic को चारो तरफ से पढ़ डालो selection तब होता है मन में आ गया कोई management पढ़ने लगया management की ठोरियां पढ़ रहे हैं गदे हो गया एक दम बेवकूप हो गया दिमाग नहीं है कि तुम लोगों में बिल्कूल भी ऐसे ऐसे लड़के देखे हैं मैंने और मैंने गलती कर दी कि मैंने खुद ने उनको बता दिया कि हाँ क्योंकि मैं उस समय करवा नहीं रहा था और मैंने कोर्स बता दिया उनको जो मुझे अब फोन करके बोलते हैं विया पसादिया आपने मुझे लगा कि यार करवाएंगे अच्छे सेलेक्टेड आदमी है अच्छी मेहनत करवाएंगे अपना लोग जो खुद का स्वार तो होता है कम से कब उसको छोड़के तो करवाएंगे लेकिन क्या कहूं इस प्लेटफोर्म पे मैं किसी के लिए कुछ क्या भी नहीं सकता गुस्सा तो इतना बरा हुआ है खेर छोड़ो पर समझदार को इस सारा काफी होता है आप लोग मेहनत करिए और तू दपोइंट पड़िए कोई फाइदा नहीं अपना टाइम व्यर्थ करने का नहीं कल फिर से यहीं बचीड खाते हुए मिलोग है तब अपने आप उद्धिया जाएगी है शुरू करते हैं अवाज मैल्विल डेवी को देखो यहां से क्यूशन एक्जाम में कैसे कैसे पूछे जाते हैं और अब तक कैसे क्यूशन पूछे गए हैं और भविश मैल्विल डेवी का पूरा नाम क्या है मैल्विल डेवी का पूरा नाम क्या है तो मैल्विल डेवी का पूरा नाम मैल्विल लुईस कोसुत डेवी है और यह क्यूशन कई बार पूछा जा चुका है ध्यान रख लिजिएगा मैल्विल लुईस कोसुत डेवी इनका पूरा दूसरा क्यूशन इनके जनम से लेकर कई बार पूछा जा चुका है बोले देवी सहब का जनम कब हुआ था तो याद रख लीजिए इनका जनम 10 दिसंबर 1851 को हुआ था और 26 दिसंबर 1931 को इनकी मर्त्यू हो जाती है अब क्या करता है एक्जामिनर इसी क्यूशन को तोड़ कर पूछने लग गया पहले तो क्या करता था यह सिरफ यहां से क्यूशन पूछता था इनके वर्स को लेकर क्यूशन पूछता था बोले जनम किस वर्स हुआ तो आप तुरंत बता देते बोले 1851 में जनम हुआ मर्त्यों कब हुई तो आप तुरंद बता देते बोले सर 1931 में इनकी मर्त्यों हो गई थी लेकिन अब थोड़ा सा पेटरंग चेंज हो गया तारीक भी नहीं छोड़ता आज कल तो अब पूछने लग गया कई बार तो ये क्यूशन बना देता है यहां से यहां से बना लेता है बोले मैल्विल डेवी का जनम कब हुआ तब तो आप बता देते हैं बोले दिसंबर 1851 में ऐसे ओप्शन बना के देदेगा आपको दिसंबर नौवंबर अक्टूबर महिना चेंज कर देता है शिरप और सन वही रख देता है आगे चेंज करने लग गया आज कल इन सब को मर्थ्यू कब हुई बोले दिसंबर 1931 ध्यान रखिएगा एक चीज का मैल्विल डेवी का जनम और मर्थ्यू दोनों ही दिसंबर में होते हैं डेवी पोर डेवी और दिसंबर भी दी से ही बनता है जोड लीजिएगा इन चीजों को डी फोर डेवी और डी फोर दिसंबर तो डेवी का जनम और मर्थ्यू दोनों ही कब होती है दिसंबर में होती है ठीक है अब आजकल यहां से भी पूछने लग गया तारिक भी देने लग गया इसका मतलब यह हुआ कि आपको कम्प्रीटली याद करना ही पड़ेगा आप बच नहीं सकते 10 दिसंबर 1851 आपको याद करने ही पड़ेगी वर्ष को याद करने से काम नहीं चलेगा मर्थ्यू 26 दिसंबर 1931 को उसके बाद क्यूशन पूचता है इनके इस्थान को लेकर भी बोले जनम कहा हुआ और मर्थ् अब इनको हम कैसे जोड़े डेवी के साथ इन चीजों को कैसे कनेक्ट करें क्योंकि अपने को तो एग्जाम में याद करना है अपने दिमाग में HELएग जब याद होगा तब ये वहां क्यूशन कर पाएंगे सिधा फैक्ट याद होगा तो ही हम क्यूशन attempt कर पाते हैं देखो लोग कहते हैं ठीओरी पढ़ो थी पड़ो ठीग है पढ़िये ठीओरी मैं यह नहीं कहता कि ठीओरी मत पढ़िये लेकिन theory हम इसलिए पढ़ते हैं ताकि वो एक कहानी के रूप में अपने को याद हो जाये लेकिन exam में तो निपटना पढ़ता है ना यहीं से इनी चीजों से निपटना पढ़ता है यहीं चीजे पूछता है और theory के रूप में भी तो हम पढ़ी रहे हैं मैं क्योशन लेकर आता हूं तो उनमीं त्यूरी डालता हूं ना मैं नोड्श के जर से स juste dû सनाते हैं मेरे देखैि आ पिछले अ Olaf को लेक्ब है लोग मैंजोर से सेंटर को जोरते हैं और मैल्विल डे्वी का जनम क्योस लाण साहिए किसा देवीी साहब का जनम कहां हुआ था कहां हुआ था अतार इस्थान की बात कर रहा है और यह सब के सब option में देदेगा Adam Center भी देदेगा लेक प्लेशिड क्लब भी देदेगा और दो option और डाल देगा तो आपके दिक्कत क्या होती है लेक प्लेशिड क्लब और Adam Center दोनों में confused हो जाता है exam में क्योंकि वहाँ double दिमाग चलता है अपना दिमाग बेंकर वारा चलता है वहाँ जो सही होता है वहाँ कभी नहीं जाता है हमेशा उल्टा दिमाग चलता है वहाँ पर ज्यादा दिमाग लगाते हैं सब्सक्राइब कि यह चीजें मिक्स हो जाती है पता नहीं चलता कि एडम से सेंटर में जनम हुआ था कि मर्तिव हुई थी लेक प्लेशिड क्लब में मर्तिव हुई थी की जनम हुआ था यह दिकत करता है तो इनको जोड़ डालिया आप बहुशे में नहीं होगी देखिएगा देखो जनम लिखा हुआ है इदर जनम तो बही एक बात बताओ जनम किसी का जब भी होता है जनम होने पर वो दुनिया में एड होता है जनम होने का मतलब दुनिया में क्या हुआ एड हो गया तो एड से क्या बन जाएगा आपका एडम से सेंटर जनम अथार्थ दुनिया में क्या हो गया add हो गया, अब दिक्कत थोड़ी होगी यह, जनम होने का मतलब है, add हो गया दुनिया में आकर, add होगा तब ही तो जनम होगा, तो जनम से, अथार्थ, add होगया, तो add से, add से, addम से center, कर लोगे, कोई दिक्कत में है, अब मान लो, exam में, addम से center, option में ही नहीं दे, इसको चुपा आले और सीधा New York दे दे, बोले बताओ, अब क्या दो, तो भी हम करेंगे, फिर इसको भी जोड़ दलो, क्या, बोले यार, जब भी किसी का जनम होता है, तो एकदम वो new होता है, जब भी किसी का जनम होता है, वो इस दुनिया में एकदम new होता है, एकदम phrase होता है, तो जनम क का मतलब जब भी किसी का जनम होगा तो वो क्या रहता है मान लीजिए Florida option में नहीं दिया और इसने पहला option बना के दे दिया लेट प्लेसिड क्लब दूसरा option दे दिया Adams Center Adams तो आप देखते ही समझ जाओगे यहां तो एड होता है मतलब जनम होता है तो यह तो होई नहीं सकता तुरंत काट दोगे आप जरूरती नहीं पड़ेगी ज्यादा सोचने की एड का मतलब बुले यार यहां तो किसी ना किसी डेवी भी बूल जाओगे न आप तो भी एड से पकड़ जाओगे एड का मतलब यह तो जनम वाली बात हो रही थी किसी ना किसी की तो यह तो मर्त्यू पूच रहा है तो यहां तो होई नहीं सकता ऐसे आप अपने हाँ काट दोगे अगर ये भी बूल जाओगे तो डेवी का नाम भी इससे बूल जाओगे तो भी कर पाओगे अब देखो मर्त्यू के इससे में क्यूशन मना दिया कि मेलविल डेवी सहाब की मर्त्यू कब हुई थी और ओप्शन में डाल दिया लेक प्लेसिट गलब एडम सेंटर और दो ओप्शन और नए बना दिया लेक का अर्थ क्या होता है वैसे देखा जाई तो जील होता है जील लेक था जील तो बोले यार जब मर्त्यू हुई डेवी सहाब की तो लेक के पीछे ले जाके दपना दिया लेक के पीछे दपना दिया मर्तिव गई तो लेक के पीछे लेक के पीछे कब ले गई थे मर्तिव नेपल ले जाकर क्या कर देते हैं वहां दपना देते हैं तो लेक से लेक प्लेस्ट कलब लेक प्लेसिट कलब की स्थापना वैसे अठारा सो पिचानवा में हुई थे आपकी जानकारी के लिए बता दू मैंने ऐसे याद कर रखा है प्लेस्ट पिचान वाइस प्लेस्ट पैप और प्लेस्ट पिचान वाइस ब्यूरो बईयासी उना है यह इस्ट आपको जोड़नी पडेंगे नहीं तो खिचडी बन जाएगी लास्ट में कुछ समझ में ही नहीं आएगा, पता ही नहीं चलेगा कि ये किस सीज़ की सनर है, टो जोड ये इनको, प्लेस्ट पिक्चाणओं में नहीं पैसे जोड रखा है, और ये लेक्ट प्लेस्ट जो कलब था, वो एक वैसे देखा जाए तो हेल्थ कलब था वैसे ही ए, हेल्थ कलब था, बाद में इसकी स्तापना भी मेलविल डेवी के द्वारा ही करी जाती है, अठारा सो पिचानों में, और बाद में जब डेवी साहब के मर्त्यू होती है, तो देखो मर्त्यू भी इसी स्तान पर हो रही है, बतार जिस व्यक्ति ने इसका निर्मान किया था, उ आप एल्विल डेवी की द्वारा थारा सो पिच्चानों में करी जाती है, तो इन चीजों को आप ऐसे कनेक्ट कर लिया करो, अब सुनो, मान लो, लेक प्लेसिड ओप्सन में ही ना आए, बोले गुरू जी फ्लोरीड आ जाए तो केक राम, प्लोरीड आ जाए तो केक राम कुछ करना ही नहीं है, चीजे जुड़ जाती है, मैंने पहले ही दिन कहा था, लाइब्रेरी साइंस में बहुत से चीजे जुड़ जाती है, आपका आधा बर्डन तो ऐसे ही कम हो जाएगा, कुछ रटना ही नहीं पड़ेगा, देखो कैसे जुड़ेगा, एक बात बताओ, जब कोई आदमी, जब किसी व्यक्ति की मर्त्यू होती है, तो क्या उसे फ्लोर पे लिटा जते हैं, मर्त्यू के बाद फ्लोर पे सुला देते हैं, तो वही तो है, मर्त्यू हो गई, और मर्त्यू होते ही अपने फ्लोरीडा से फ्लोर, फ्लोर, फ्लोर पे लिटा दिया है, फ्लोर पे कब लिटाते हैं, जब आदमी मर जाता है, तो मर गये, जब भी मरती हो जाएगी, तो कहां लिटाएगे, फ्लोर पे, तो फ्लोर से क्या हो जाएगा, फ्लोरिडा, बस, that's it, ज्यादा लोड लेने की ज़रूरत ही नहीं है, अब देखिएगा, थोड़ा सा आगे असिस्टेंट के रूट में कारिय कहां किया, अधार्त सहाय के रूट में कारिय कहां किया, मैल्विल डेवी सबसे पहले लाइब्रेरियन किस कोलेज में बने, कितने समय के लिए बने, सबसे पहले डाइरेक्टर के रूट में कारिय कहां किया, मैल्विल डेवी ने कौन-कौ जर्णल का प्रकाशन कब प्राडब किया यह बहुत से चीजें हैं जो मेल्विल डेवी के समद्ध में बार बार पूछी रहती है तो देखिएगा मेल्विल डेवी मेल्विल डेवी सहब के द्वारा अपने केरियर की सुरुवात है सबसे पहले यह जो आपकी M सहर्ट को लेज है जिसे देखो मैं M सहर्ट बोलता हूं इसको M सहर्ट वैसे वास्तों में अगर इसका सुद्ध नाम देखे तो M हर्स्ट है M हर्स्ट है M सहर्ट नहीं है मुझे बोलने में आसानी होती है इसलिए मैं इसे M सहर्ट बोलता हूं ठीक है अब आप कमेंट करने मतलग जाना बोले गुर जी यह तो M हर्स्ट होता है बाई सब्दों में कुछ नहीं रखा भावनाओं को समझो और वहां कोई नहीं पूछने वाला तुमसे वहां तो यह दिखे एक मत्र होई है मैं सबसे यही कहता हूं कि मेरा PhD करवाने का कोई प्लान नहीं है मेरे PhD करवाने की बस्ती बात भी नहीं है साब सब्दों में कहता हूँ हाँ मैं जो content दे रहा हूँ मेरी guarantee है वो तयार के लिजे आपके 90% के आसपास question एक्जाम में हूब हूब मिल जाएंगे इससे ज़्यादा मैं आपको कुछ नहीं कह सकता मैंने selection लिया है और अच्छी rank के साथ selection लिया है वो तो जबकि मेरा आदा ही मेंटर था उसके बाद तो मैं बहुत सी यूनिवर्सिटीज का content इकटा करके ओल डाल दिया तो आप इस पर तो शक्त कता ही ना करें as a tease question मिलेंगे आपको exam में देख लिजेगा आप पेपर देने के बाद मिलिएगा मुझे और ये कहींगे बोले गुर जी बगवान होके तो हलांकि हम ऐसा हम ऐसे इंसान नहीं है और बस ये है कि किसी का भला हो जाए बाकि हमारा और कोई इसके पीछे उद्देशे नहीं है देखिएगा, एमर्ष्ट कोलेज के अंदर सबसे पहले इनोंने असिस्टेंट के रूप में कारिय किया, अथार्थ इस कोलेज के अंदर मेल्विल देवी सहब एक सहय के रूप में कारिय करते हैं, वहाँ पर ये क्या करते हैं? जो भी पाठक के लाइबरेरी में आते हैं त आती ही साथ जो आलमारियों में पुस्तकों का व्यवस्थापन करना होता है अधार्ट आलमारियों में पुस्तकों का व्यवस्थापन का कारिय भी डेवी साब करते हैं अधार्ट यह वहां लाइब्रेरियन नहीं थे एक सहयक के रूप में वहां कारिय कर रहे थे लाइब्रेरियन की बात आथी है क्यू में पूछा जाता है कि मैल विल डेवी सबसे पहले लाइब्रेरियन कहा बने तो लाइब्रेरियन के रूप में कारिय किया था इन्होंने कोलंबिया को لेज में और 1863 में किया था कौन ले जाता है जो New York State library है वो इनको यहां से उठा ले जाते हैं और ले जाकर director बना देते हैं निदेशक बना देते हैं 1809 से में वहां जाकर director बन जाते हैं और 1906 तक लगातार New York State library में इनके जवारा कार्य किया जाता है और बहुत महंगी फीस अथार्त महंगी सेलरी डेवी साब इसके लिए लेते हैं उसे जमाने के 3500 डॉलर उसके लिए सेलरी लेते हैं मैल्विल डेवी साब तो खेर चर्चा करेंगे हम इंची जो की तो तो देखो अब देखिएगा सरवपरतम सहाइक के रूप में कारिय किया कहाँ पर एंचार्ट कोलेज में उसके बाद एल ए देखिएगा इसके बारे में थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं जब मैल्विल डेवी का नाम आ गया तो थोड़ा सा इसके बारे में अपन डिसकर्स कर ही लेते हैं देखो ए एल ए इसका पूरा नाम होता है अमेरिकन लाइब्रेरी एसोसियेशन अमेरिकन लाइब्रेरी एसोसियेशन ए एल ए का पूरा नाम क्या है अमेरिकन लाइब्रेरी एसोसियेशन इसकी इस्थापना अथार्थ ए एल ए की इस्थापना करने वाले व्यक्ति कौन थे मैल्विल डेवी थे और मैल्विल डेवी के द्वारा इसकी इस्थापना स्थापना इन्होंने करीती है मैल्विल डेवी के द्वारा एले की स्थापना कब करी जाती है 1866 में 1866 में इसकी स्थापना मैल्विल डेवी के द्वारा की जाती है अब सुनगे यह जो 1866 है यह बहुत काम की सन है यह बार बार आपको तो देखने को मिलेगी कब कब मिलेगी मैं बता जाता हूं आपको साथ ही जोड़ देता हूं चलो आज इसको भी 1816 के अंदर देखो सबसे पहले तो ALA की स्थापना हो गई एक चीज तो यह हो गई आपकी ALA की स्थापना हो जाती है 1816 के अंदर ही आपकी DDC का फर्स्ट पब्लिकेशन पहला परकाशन हो जाता है DDC का पहला परकाशन मेलविल डेवी की ज्वारा कर दिया जाता है 1816 में हलांकि DDC का निर्मान हिनों ने 1813 में ही करके रख लिया था बाद में 1816 में इसका परकाशन किया था तो निर्मान से संबन्दित क्यूशन आये तो 1813 बताईएगा और जब DDC के पहले परकाशन की बाद करें तो 1816 बताईएगा एक चीज और है 1816 में यहाँ पर लाइब्रेरी जर्नल भी लाइब्रेरी जर्नल की इस्थापना भी मेल्विल डेवी साब के द्वारा करी जाती है इसका परकाशन लाइब्रेरी जर्नल का परकाशन मेल्विल डेवी साब के द्वारा किया जाता है तो यहाँ से एक तो क्यूशन यह बन गया लाइब्रेरी जर्नल का परकाशन किसके द्वारा किया गया मेल्विल डेवी द्वारा कब किया गया 1816 में डीडी सी का परकाशन पहला 1816 में A.L.A की स्थापना 1806 में अब सुनिए जो ये A.L.A है हटा देता हूँ में इनको आप देख लिजिएगा जो A.L.A है इसकी स्थापना हो जाती है 1806 में डेवी के द्‎वारा और जैसे ही इसकी स्थापना होती है इसकी स्थापना के साथ ही मैल्विल डेवी को सचीव बना दिया जाता है मैल्विल डेवी को सचीव बना दिया जाता है देखिए खास बात ALA की स्तापना 18006 में होती है और 18006 में ही मैल्विल डेवी सचीव बन जाते है तो 18006 वाले चीज में ये और जोड लेगा बोल मेलविल डेवी सचीव भी बनते हैं पहली बार ये लेके तो ये भी जोड लीजेगा अठारा सो चेतर में ही बन जाते हैं सेवन्टी सिक्स में सचीव बनते हैं और सेवन्टी सिक्स से लेकर चेंतर से 1800 एक्राण में तक यहाँ पर यह सचीव बने रहते हैं सचीव 1800 चेंतर से लेकर एक्राण में तक बनते हैं काफी लंबे समय तक इन्होंने ये पद ग्रहन किया लेकिन मन भर गया इसका काफी टाइम तक इस जोब से ये उप गए फिर इन्होंने कहा बोले अब मैं सचीव नहीं अब मैं अध्यक्स बनूँगा बोले अब मैं अध्यक्स बनाओ तो फिर अध्यक्स बने अठारा सो एकरान में से लेकर अध्यक्स तिरान में तक 93 तक ये क्या रहे अध्यक्स रहे तो क्यूसर पूछा जाता है ALE के सचीव के रूप में मेलविल डेवी ने कब कारिय किया तो 1854 से 1151 में तक ALE के अध्धक्स के रूप में कारिय किया 1891 से 1353 इन चीजों को ध्धान में रखियेगा ALE की बात आती है तो आप ILA को भी देख लिजिए थोड़ा सा कि इसकी स्थापना कभ होई थी में एहम योगदान होता है SR रंगानाथन का जिनका 12 आगस्त 1892 को जनब होता है और 27 सिक्तमबर 1902 को उनकी मर्ट्यू हो जाती है उस व्यक्ति का ILA की स्तापना में एहम योगदान था ठीक है जी चलते हैं हम तोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं यहां तक आ गए थे इन चीजो सबसे पहले मेल वी लाइब्रेलियन बनते हैं कोलंबिया कोलेज में और कब बनते Хैं 1883 में और यह कब तक बने रहते हैं 1883 से लेकर 18803 से लेकर 1889 कि यहां पर क्या करें इन्लाइब्रेयियन कि रूप में इन्हों ने कारियर किया बाद में 1889 में यहां से चले जाते हैं और कहां चले जाते हैं नियोर्क स्टेट लाइब्रेरी में और वहां पर जाकर इनको डाइरेक्टर बना दिया जाता है निदेशक का पद दे दिया जाता है और फिर 1906 तक मैलविल डेविस साब वहाँ पर निदेशक के रूप में कारिय करते हैं खेर थोड़ा सा आगे और बढ़ते हैं पहले अब सुनो ये सब बहुत इंपोर्टेंट है लाइब्रेरी इकोनोमी देखो आज जिस विशे को आप लोग लाइब्रेरी साइंस कहते हैं वैसे इसका नाम आज की स्थिति में अगर पून रूप से देखा जाए तो इसका वर्तमान में नाम लाइब्रेरी एंड इनफोर्मेशन साइंस है पुस्तकालाया में सूचना विज्ञान है आज जिस विशे को हम अभी पढ़ रहे हैं जिसे आप लाइब्रेरी साइंस कह देते हैं सीदे ही इसका आज लाइब्रेरी एंड इनफोर्मेशन साइंस कहते हैं लेकिन मैल्विल डेवी के टाइम पर अथार्थ सबसे पहले इस विशे का नाम लाइब्रेरी इकोनोमी था इस विशे का सबसे प्राचिन नाम लाइब्रेरी इकोनोमी था बाद में समय समय पर इसके नाम परिवर्थित होते गए जैसे अठारा सो मेल्विल डेवी का जनव 1851 और मर्त्यू 1931 इस से टाइम पीरियड की बाब है मेल्विल डेवी ने एक स्कूल भी कोली थी इस्कूल लाइब्रेरी एकोनोमी जो 1887 में जिसकी इस्ताफना करे थी बाद में लगबग दो साल के आसपास वो चली और उसका भारी विरोध किया गया तो फिर मेल्विल डेवी साब को वो इस्कूल बंद करनी पड़ी उस इस्कूल में पहली बार लाइब्रेरी साइंस की शिक्षा भी दे गई जीवन में अथार्त आज तक के इतिहास में पहली बार अगर पूछा जाए कि लाइब्रेरी साइंस की शिक्षा कहा प्राफ हो ही थी तो मेल्विल डेवी की स्कूल थी स्कूल लाइब्रेरी एकोनोमी जिसकी इस्ताफना मेल्विल डेवी साब ने 1887 में करी थी बोले स्कूल में जासी तो लाइब्रेरी स्कूल की लाइब्रेरी जासी तो इकोनोमी सिक्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् जिनका 1881 में जनम होता है और 1960 में उनकी मर्त्यू हो जाती है डेवी के ही सिश्य थे जब उनका काल आया तो उन्होंने इसका नाम बदल दिया लाइब्रिरी एकोनोमी का नाम बदल दिया और उन्होंने इसका नया नाम रखा लाइब्रेरियन सिप्ट फिर उनके एक सिश्य सेर्स के सिस्य अथार्त रंगानातन ने फिर से इसका नाम बदल दिया और उन्हों ने नाम बदल कर library science रख दिया जिसे हम पढते हैं आज कहते हैं लाइब्रेरी साइंस तो डेवी साहब ने नाम रखा library economy सेर्स ने रखा उसके बद librarianship और उसके बाद सेर्स के सिस्टे ने इसका नाम रख दिया रंगानातन ने क्या नाम रख दिया library science अब रंगानातन के गुजर जाने के बाद बहुत से विद्वान फिर से हुए उन सब विद्वानों ने इसका नाम फिर से बदल दिया और वर्तमान में जो इसका नाम है Library and Information Science वो रख दिया तो ये एक सिरीज बन जाती है बहुत बड़िया तरीके से आप इनको connect करिए सिरीज बना कर जोड़िए और याद करिएगा आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा चलो जा ये बताई दिया Library Economy Melville Devi ने ये सब्द दिया था और पुस्तकाले विज्यान का पर्थम नाम था ठीक है अब देखिए ये जो मैंने सीरीज बताई है प्रारम से वर्तमान तक पुस्तकाले विज्यान के क्या-क्या नाम रहे मैंने एक जगए यहां डाल दिया है ताकि समझे आपको बिल्कुल भी नहीं हो मैं आपको पकी-पकाई खिचडी दे रहा हूं सिरफ आपको खाना है अब खा भी नहीं सकते हैं तो फिर आपका कुछ नहीं हो सकता उमीद करता हूं शायद देखो जब नया वीडियो आए इससे पहले का कंटेंट आप तयार करके आईए नहीं क्लास से पहले आप पूरा कंटेंट बड़िया तरीके से तयार करके आईए अगले टॉपिक पे आने से पहले अगली क्लास से पूरुव ही सब की सब बाते आपके याद होने जी ताकी आपके कंटेंट और जो ये कडियां हैं वो सब की सब आपस में जुड सकें अद्रवाइस तो खिचडी बन जाएगी कुछ भी समझ में नहीं आएगा आप गालियां और दोंगे बाद में पिछे से बुले आयो हो एक तो याद करके आप जरूर आईएगा मैं आपको सारा कंटेंट निकाल के बहुत सी किताबों से निकाल करके एक जगे व्योस्तित रूप से करवा रहा हूँ बहुत सी युनिवर्सिटी के किताबे हैं मेरे खुद के नोट्स हैं जिनसे मैंने खुद ने सेलेक्शन लिया उसके अलावा भी बहुत सी युनिवर्सिटीज की किताबे मैंने एक जगे लगाई है उनसे मुझे लगा कि हाँ ये अच्छा अच्छा content है वो चीज़े मैं आपके सामने परोस रहा अब खाओ तो सही देखो एक सब्दाया था सबसे पहले क्या था library economy किस ने दिया था Melville-Levy ने इसके बाद इनके सिस्षे हुए shares उन्होंने दिया library ansip उसके बाद उसके सिस्षे हुए तो उसने नाम दिया library science और वर्तमान में फिर इसका नाम रख दिया library and information science अब सुनिये Melville-Devy की बात आ रही है और Melville-Devy का जीवनकाल तो आपको याद हो गई ही जनम 1851 और मर्त्यू 1931 अथा 10 दिसंबर अठारा सोई क्याउन और 26 दिसंबर 1931 खेरापन सन ही ले रहे है यहाँ सेर्स का ले लीजिए सेर्स महुदे का जनम होता है अठारा सो साट में ओ सुरी मैठी जा बाई केचाव है जनम होता है 1881 में और मर्त्यू होती है 1960 में सेर्स महुदे की यह सेर्स महुदे का जीवनकाल हो गया उसके बाद आते हैं रंगानातन जनम होता है 12 आगस 1892 और 27 सिक्तमबर 1902 में इनकी मर्त्यू हो जाती है यह इनका जीवनकाल हो गया अब सुनिए मैलविल डेवी का चेला कौन सेर्स अमेरिका सेर्स का संबंद कहां से था इंग्लेंड और रंगानातन का संबंद कहां से था इंडिया, अथार्थ, भारत अब देखो यह चेले भी कहां जाके बनाते हैं यह देखिए गुरू सिष्चे परंपरा देखिए एक अमेरिका का है वह इंग्लेंड में जाकर चेला पना रहकों वह बहरतिया को चेला में मतलब इधर से देखो तो एक इंडियन है रंघानातनजाहब यह गुरुपनाते हैं इंग्लेण ब Espopy यंद में सैंस की पढ़ाई के लिए जाते हैं लंडन में उन्नी सूच ऊबीस में जाकर 1925 में वापस इंडिया आ जाते हैं अथाब輯े तक उन्हों ने रिख ही पूझा जाता है कि महीने रहे? 9 महीने. ये चीज पूछे जाती है एक्जाम में. लंडन में या इंग्लेंड में रंगानातन साहब कितने दिन रहेते या कितने महीने रहेते या कितने समय के लिए रहेते? तो आप क्या बताएंगे? बोले 9 महीने. कम गए थे ये भी पूछा जाता है? 1924 में इन्होंने लाइबरिन साइंस का अध्यन किया इसलिए ये गुरू सिष्य का यहाँ पर सयोग बना इसेर्स महुद्य कि इन्होंने गुरू बनाया मैल्विल डेवी को देखो एक कहते हैं न कि एक बार मैल्विल डेवी सहाब अपने जीवन के अंतिम पड़ाव में थे उस समय की बात है ज़्यादा स्वास्ते उनका साथ नहीं दे रहा था तो उनको मैसूस हुआ कि अब मैं शायद इस पर ज़्यादा मेहनत नहीं कर पाऊंगा वो बुजुर्ग हो गए थे लगभग उन्होंने अपने जीवन के 80 साल बिताए हैं और खास बात एक और है 80 साल ही लगभग रणारातन सहाब ने बिताए हैं तो एक भारतिय और अमेरिकन दोनों ने लगभग 80 80 साल उमर यहां बिताई है यह भी सहीं होगी ही रहा खेर जब मैल्विल डेवी सहाब बुड़े हो गए या पिर उनका स्वास्थ्य साथ नहीं दे रहा था तो उन्हें अपने सिस्य को कहा और उनका सिस्य कौन था सेर्स म कहा बोले मुझे ऐसा व्यक्ति चीए जो मेरे डीडीसी को डीडीसी दी थी न हुने तो मेरे डीडीसी को बहुत अच्छे तरीके से संचालित कर ले बहुत अच्छे तरीके से इसका मेनेजमेंट कर ले और आगे इसमें संसोधन वो करता रहे समय समय के अनुसार मुझे ऐस जिया से S.R. रंगानाथन बहुत ही talented बंदा है और library science की विशे में बहुत अधिक रूची रखता है, हमेशा कुछ ना कुछ बड़ा करने की सोचता है, बहुत बड़ी सोच रखता है इस विशे के संब्द में, क्यों ना आप उन्हें अप्रोच करें? तो बाकाइदा मेलविल डेवी सहब ने एक भारतिय होने पर देखो गर्व होता है ना, मेलविल डेवी सहब ने बाकाइदा पत्र लिखा रंगारातन सहब को, बोले मैं DDC पर कारिये करने की पून रूप से जिम्मेदारी आपको देता हूं, आपको सोपता हूं, अगर आप के लिए एगरी होतो, मैं इसके एडिशन वगेरा की, इसके मैनेजमेंट की, सारी जिम्मेदारी आपके उपर छोड़ता हूं, आगे आप इसे संचालित करिये, बहुत अच्छी ओपरचुनिटी थी रंगारातन सहब के पास, तो रंगारातन सहब ने क्या कहा, बोले सर, आ आपके डीडीसी में कुछ खामिया है, आपके डीडीसी के कुछ वीक पोइंट है, आपने इसमें लिट्रेचर के उपर काम नहीं किया, आपने जो डीडीसी तयार करी है, वो अपने हिसाब से तयार करी है, जो अमेरिका का सहित्य है, जो वेस्टन कंट्रीज का सहित्य है, उनको तो इससे व्योस्तित किया जा सकता है, लेकिन हमारे इंडिया में लिट्रेचर ज़्यादा है, सहित्य ज़्यादा है, तो हम आपकी डीडीसी से इस सहित्य को व्योस्तित नहीं कर सकते, वर्गीक्रित नहीं कर सकते, हमारे सहित्य की नंबर ही इतने नहीं है, के उपर बोले आपका काम नहीं है बहुत कम काम है मैं अपने इंडिया के हिसाब से एक अलग वर्गी करण पद्दती का निर्मान करूंगा जो हमारे भारत के लिए यूजपुल हो तो यह कहके उन्हों मना किया था और उसके बाद 1931 में फाइव लोज ओब लाइब्रेरी साइंस का प्रकाशन किया और 1933 में एक नहीं वर्गी करण पद्दती का पहला एबिशन जारी कर दिया था तो यह भी बहुत बड़ी सक्सियत थे ऐसे इने फादर ओप लाइब्रेरी साइंस इंडिया में नहीं कहा जाता है इस एर रंगानाथन को एसे थोड़ी ना कहते हैं रंगानाथन को चोटी सी हस्ती थोड़ी ना थेको बहुत मेहनती थे देखिएगा आगे बढ़ते हैं और देखो मैल्विल डेवी चोटी सी चीज थोड़ी ना थे बताता हूं मैं देखिए आप सोचिए एक बार कि मैल्विल डेवी का जनम 1851 में होता है और 1931 में मर्तिव देखो इस मर्तिव को भी आप जोड़ सकते हो 1931 सबसे पहले जो लाइब्रेरी साइंस के अंदर अपने रंगानाथन साब है ऐसा रंगानाथन उन्होंने अपनी पहली पुस्तक जारी कर दी थी 1931 में तो याद ऐसे कर सकते हैं बोले रंगानाथन साब की तो पहली पुस्तक आती है उस पुस्तक को देखर ही मैल्विल डेवी तो सलट गए थे इतनी जबरदस्त पुस्तक थी फाइव लोज पांच नियम थे उन पांच नियमों को देखकर ही मैल्विल डेवी तो सलट गए थे अब मैल्विल डेवी भी कोई छोटी सी चीज नहीं है बहुत बड़ी हस्ती है लाइब्रेडी साइंस के विशे में बहुत बड़ा नाम है मैं यह कहूँ कि सबसे बड़ा नाम है तो गलत नहीं होगा देखिए क्योंकि इन्होंने पूरा जीवन लाइब्रेडी साइंस को दिया है जनम होता है 1851 और मर्त्यू हो जाती है 1931 में देखिएगा आप डीडीसी का निर्मान कर दिया था इन्होंने 1873 में और तहतर माइनस करिए 22 साल की उमर में तो इन्होंने वर्गीकरण की पद्दती बना दी थी 22 साल की उमर में आज भी हमें वर्गी करण को पढ़ने में समझने में समझ्या होती है जो लिखा हुआ है उसको समझने में की भी-समश्या होती है इस बंदे ने तो गुश्ञा की उनर में भी पुस्तकों का वर्गी करन करके वर्गी करन की पद्दती जारी करती थी अताइस पद्दती का निर्मान कर दिया था और 25 साल साल कर में कर दिया मौत10 1864 में तो 22 साल कोई ज्यादा बड़ी उमर थोड़ी ना है तो ऐसे ही थोड़ी ना इनको याद किया जाता है आगे चलते हैं तोड़ा साथ अब देखो कुछ important fact है जो कि बार-बार exam में पूछे जाते हैं इसलिए यहां करवाना बहुत जरूरी था कई बार पूछे जा चुके है लाइब्रेरी जर्नल वैसे तो मैंने बता दिया लाइब्रेरी जर्नल 1864 में परकासन किस ने किया मैल्व डॉकवाती है बैयासी में लैक प्लेसिद कलब 800 पिचानवा प्लेस पिचानवा पै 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 जोड दीजेए पै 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 प्लेस्ट पिचानवा में ठीक है इसकूल लाइब्रेरी अकोनमी बोले school की लाइब्रेरियम जासी तो इकोनमी तो जोड दीजेगा इस स्कूल कि लाइबरेरी में इकोनोमी तो सिक्यासी किसने निर्मित किया या इस संस्था का निर्मान किसने किया मेलविल डेवी साब ने कब किया 1887 में ठिक है ये लाइबरेरी साइन्स का क्या था बही पर्थम स्कूल था ये बात हम already कर चुके हैं खेर ये दो चीजे और है मैल्विल डेवी के द्वारा ही Northwood School की स्थापना भी करी जाती है और One Press की स्थापना भी मैल्विल डेवी के द्वारा करी जाती है मैंने खूब कोशीज करी मुझे इनकी सटी के authentic proof नहीं मिला वर्स का इसलिए मैंने वर्स नहीं डाला है मैंने खूब डूंडा लेकिन मिलते तो खूब है लेकिन authentic source होना चीए मैं गलत याद करवा दूँ क्या मतलब है मैंने बहुत सी किताबे भी देखी बहुत सी universities की books भी देखी लेकिन मुझे authentic source इनका नहीं मिला इसलिए मैंने इनकी और नहीं इनकी सनाज तक पूछी गई है क्योंकि मैंने इतना सर्च किया है मुझे नहीं मिला तो फिर ऐसे गलत करवाने से तो कोई फाइदा भी नहीं है इसलिए examiner भी इन चीजों को फालतों में नहीं डालना चाता ऐसी चीजों में उलजना नहीं चाता तो यहां से पुछा गया इस इतना ही नोर्थूड स्कूल की स्तापना किस ने की थी डेवी ने और वन्प्रेस के वारे में पुछा गया था एक बार कि स्तापना किस ने करी है मैल विल डेवी ने शिरफ एक दो बार की उसन इनके पूछे गए हैं ये दोनों चीज़े ज्यादा पूछी नहीं जाती है फिर भी मैंने डाल दी है क्या पता किस्मत खराब हो उले किस्मत खराब हो है ना उन्ट पर बेटे डाना भी कुत्तों का जाये गरा है तो धाम राखिएगा अपन इन चीज़ों को छोड़ नहीं सकते हैं क्या पता किस्मत फुटी हुई हो सला कुछ भी आजा एक्जाम में पता नहीं रिस्क ले नहीं सकते हम इस बार ठीक है? देखिएगा अगर मेरे द्वारा यहां दिया गया कंटेंट है और पढ़ने का तरीका आप लोगों को पसंद आया हो आपको इससे कुछ फाइदा हुआ हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजेगा और वीडियो को लाइक कर दीजेगा थेंक्यू